नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक्निकल अभिशेक रजक में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं यूपी स्कॉलर्शिप से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर है यूपी स्कॉलर्शिप का करेक्शन डेट आ चु करना है यूपी स्कॉलर्शिप उसके बाद सर्च पर इस क्लिक करना है जैसी आप सर्च पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा अब आपको यहाँ पे पहली वेबसाइट स्कॉलर्शिप उत्तर प्रदेश पर क्लिक करना है जैसी आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने UP स्कॉलर्शिप का उफिसियल पेज ओपेन हो जाएगा तो हम बेट करते हैं पेज ओपेन होने का Page open होने के बाद आप यहां देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके से Interface आजाएगा अब आपको करना क्या होगा यहां एक तीन लाइन दिख रही है आपको इस पर क्लिक करना होगा जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कई तरीके का ओप्सन खुल जाएगा अब आपको student पर click करना होगा जैसे आप student पर click कर देंगे तो आपको fresh login पर click करना होगा और जैसे उस पर click कर देंगे तो आपके सामने कई तरीके का option आजाएगा तो आप यहाँ से post merit other than enter student login select करते हैं एगर आप pre-matrix हैं तो आप pre-matrix select कर लिजेगा तो चलिए हम अपना select कर लेते हैं जैसी आप select कर लेंगे तो आपको login करने के लिए कहा जाएगा तो यहाँ पर आपने सारी detail को डाल के login कर लिजे तो चलिए यहाँ से हम अपने registration संख्या को डाल देते हैं तो यहाँ पर आपको अपना registration संख्या डाल देना होगा उसके बाद आपको अपने data birth को डाल देना होगा उसके बाद आपको अपना password डालना होगा तो चलिए यहाँ से अपने password को डाल देते हैं password डालने के बाद आपको यह capture code डाल देना होगा तो चलिए यहां से डाल देते हैं उसके बाद आपको submit पर click करना होगा तो चलिए हम submit पर click कर लेते हैं जैसे आप submit पर click कर देंगे तो आपकी पूरी detail आपके सामने open हो जाएगी तब आप यहां देख सकते हैं हमारी पूरी detail open हो चुकी है अब आपको नीचे आना होगा और जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहां पर देख सकते हैं लिखा गए आविदन पत्र को संसोधित करें तो जैसे ही आप इसपे click कर लेंगे तो आपका आविदन पत्र संसोधित करने के लिए open हो जाएगा तो चलिए यहां से आप संसोधित भी कर सकते हैं और यहां पर जो सबसे important बात है कि आपको status देखने के लिए करना क्या होगा तो आपको यहां status देखने के लिए आविदन पत्र की इस्तिती जानने के लिए यहां click पर click करना होगा जैसी आप इस पर click कर देंगे फिर से refresh हो जाएगा और refresh होने के बाद आप यहां देख सकते हैं आप last में जब आएंगे तो यहां पर देख सकते हैं इस scrutiny result में क्या बता रहा beneficiary created based on account but UID is invalid तो मैं आपको बता दूँ इस problem को मैं खुल नहीं समझ पा रहा हूँ यह problem क्या है अगर इस से जुड़ी कोई भी मुझे जानकारी मिलती है तो मैं अगली वीडियो इस पर बना दूँगा तो कुछ इस तरीके से आपका status सो हो रहा होगा तो मेरे में यह बता रहा है आप में कुछ और बता रहा होगा तो इस तरीके से आप अपने status को देख सकते हैं और यहां से form को संसोधन भी कर सकते हैं तो उम्मिद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगयोगी अगर अच्छी लगयोगी तो वीडियो को लाइक कीजे दोस्तों के साथ सेयर कीजे और हमारे इस चैनल को सब्स्ट्राइब कीजे तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई